दोस्तों आज के वीडियो में रिव्यू करने वाले एक बहुत ही लेटेस्ट कॉंड़म जो सूपर सूपर अल्टरा थीन है जिसका नाम है OKOMOTO 002 दोस्तों पुराने वीडियो में आपने देखा कि मैंने जो जो कॉंड़म लॉंच होते गए उसके वीडियो में आपको बना कर रहो और ओपन करके दिखा रहो ताकि आप डिसाइड कर पाते हैं कि कॉंड़म में सबसे बैस्ट कौन सा है और कौन सा आपको यूज करना चाहिए तो बहुत सारे लोग है जिनको सूपर अल्टरा थिंग कॉंड़म अच्छे लगते हैं क्योंकि उससे ज्यादा करना चाहिए लेकिन अगर आपके पास बजट है और आप उसको यूज करना चाहते हैं नहीं एक वराइटी के कॉंड़म तो आपको अल्टरा थिन और सुपर अल्टरा थिन कॉंड़म सभी को अच्छे लगते हैं तो उनको यूज करके देखिए अभी दोस्तों कंपनी ने है यह सबसे पहले इन लॉट इन लोंच किया जिसको अल्टरा थिन बोला जाता था इसका नाम था कि इस 앞에 मॉट्य चाना है फीए तो इन दोनों का एक तरह से कॉंपेटिशन था लेकिन इसकी मार्केटिंग ज्यादा है इसको बारे में ज्यादा जानते हैं लोग अब इसके काफी सारे फ्लेवर्स भी अविलेबल है उको मोटो जापान के उसके अलावा इसके बाद जो रेंज आगए उसके बाद आगए 003 की रेंज जो की लेटेस्ट माने जा रही थी अभी तक 003 ओको मोटो ने लांच किया फिर डियो रेंच ने इन्विजिबल लांच किया यह 003 की रेंज है जिसकी कॉस्ट लगबाग 500 रुपे के आसपास आती है अब ओको मोटो जापान लेकिया यह 002 599 रुपीज में 6 पीस का पैक है पहले 10 पीस के पैक सा रहेते तो अब इनको कॉस्ट अफोर्डेबल करने के लिए इसको 6 पीस कर दिया ताकि यह उसी कॉस्ट में लगबग 600 रुपे में आपको 002 दे रहें तो आज इसको ओपन करके दिखाएंगे दोस्तों कॉड़नम यूज करना बहुत जरूर कर ऐसी है जिनको लेटेक्स से सेंसिटिव होती हो लेटेक्स कॉंडम यूज करने से उनको थोड़ी सी इरिटेशन होती है जलन होती है या फिर उनकी वेजायना की पार्ट में आसपास खुजलिच होना चालो हो जाती है बहुत सारी फीमेल को अगर रेगुलर कॉंडम से उनकी प्राइटीज की कंडम आ गए है बने पुराने वीडियो में काफी सारे वीडियो बना रखें जैसे लाइफ है स्कीन कॉंडम आता है वह भी नॉन लेटेक्स है डिूरस का रीएल फील आता है वह भी नॉन लेटेक्स है अब यह ऑकोपोटो जापान का 002 है यह अल बड़े कॉंडम चाहिए जिनका पीनस का साइज मोटा है तो वो ये यूज कर सकते हैं वैसे रेगुलर साइज के वाले भी इनको यूज कर सकते हैं क्योंकि ये फ्लैक्सिबल होता है इसको ओपन करके और देख लेते हैं मैंने आपको कॉस्ट बताई दिये 599 रुपाइस की क बनावार इसको बहुत आसानी से इस तरह से खोल सकते हैं इसकी इंकाल को सबसे कर सकते हों कर सकते आहां मたउताем करते हैं लि 느낌 kे व्लेकिन इंहोंने है कि वास्ता है जत्क प्रलाम है मैं लदकार्षे। सब कुछ डिटेल्स इसमें इन्होंने प्रिंट की हुई है छे कॉंडम का पैक है बहुत हलका लाइट वेटेड कॉंडम है विसे एक कॉंडम को मैं आपको कोल के दिखा देता हूं फाकि आपको डिसाइड करने में आशा नहीं देगी पुराने वीडियो से आप पंपेर कर सक कॉंडम महेंगा है और दोस्तों काफी लोग यह समझते हैं कि अल्टा थिन कॉंडम है तो उसका फटने का चांस भी रहेगा तो मैं आपको दिखा देता हूं अब इसको ओपन करने के लिए आपको कुछ भी परिशानी नहीं है थोड़ा सा दबा के देखेंगे ताकि आपक सिंपल बिना कैंची है चाकू के हाथ से पूल लेना इसको उसको बहुत प्रीमियम है देखेंगे आप 002 कितना पतला कॉंडम है ऐसा लग रहा है कि कॉंडम है यह नहीं है बहुत ज्यादा अल्ट्रा थीन है सही साइड से अंडोल करना भी जरूर ही है इतना ट्रांस्पेरेंट और इतना पतला कॉंड़ना अभी तक नहीं ओपन किया था आप तक फस्ट टाइम है यह बहुत पतला है वास्तर में लुब्रिकेंट भी काफी ज्यादा है और मैटिर लेटेक्स हाई नहीं है यह सूपर अल्ट्राथिन मैटिरल है दिख रहा है आपको कितनी हाई क्वालिटी कॉंडम है किसी भी कॉंडम में यह बात नहीं थी अभी तक और साइज थोड़ा सा दिखी रहा है बड़ा है इसका मोटा साइज का कॉंडम है इसकी बेट थोड़ी सी ज्यादा है तो दोस्तों यह है यूरेक्स 002 बिल्कुल भी हलकी क्वालिटी नहीं है अगर आप यह सोचे कि अल्ट्राथिन कॉंडम में तो फट जाएगा इसकी क्वालिटी कितनी सुपर थीन है कितना एक्सिलेंट है इसको डालके और देखते हैं क्लियरली दोस्तों यह है ओको मोटो 002 बहुत ही ट्रांस्परेंट हाई क्वालिटी प्रोडेक्ट है 002 मतलब सुपर सुपर अल्ट्राथिन जरूर यूज करें और इसका फीडबे कितने अवादोस्तों